पृथ्वी पर शिवलिंग के स्थापन का जो दिवस है, भगवान शिव के विवाह का जो दिवस है और जीव शिव के मिलन में मदद करने वाले ग्रह नक्षत्रों के योग का जो दिवस है, वही है महाशिवरात्रि का पावन दिवस। चार महारात्रियां हैं, जन्माष्टमी, होली, दिवाली और शिवरात्रि। अन्य उत्सवों में खाने पीने, मिलने जुलने का महत्व होता है, लेकिन शिवरात्रि महोत्सव व्रत, उपवास एवं तपस्या का दिन है। क्या आपको पता है शिवलिंग का प्राकट्य कैसे हुआ? शिव पुराण में कथा आती है कि ब्रह्मा जी ने सृष्टि की रचना की और विष्णु जी ने पालन का भार उठाया। एक समय दोनों देवों को हुआ कि हम दोनों में श्रेष्ठ कौन, सृष्टिकर्ता बड़ा कि पालन करने वाला बड़ा। दोनों में बौद्धिक खिंचाव शुरू हो गया। इतने में वहां करोड़ों सूर्यों के तुल्य एक अद्भुत तेज पुंज प्रकट हुआ, जिसका विस्तार आकाश और पाताल दोनों तरफ बढ़ा। उसमें से आदेश आया कि हे देवों, जो इसका अंत पाकर जल्दी आएगा वह दोनों में से बड़ा होगा। ब्रह्मा जी आकाश की ओर और विष्णु जी पाताल की ओर तीव्र गति से चले। कई युगों तक दोनों ने उसका अंत पाने का प्रयास किया, लेकिन उस अद्भुत तेज तत्व का कोई आदि अंत न था। आखिर दोनों देव थक गए और हार के वापस आ गए। दोनों के बड़प्पन ढीले हो गए। दोनों अब उस तेज पुंज की स्तुति करने लगे। उसी तेज पुंज को शिवलिंग कहा गया। शिवलिंग अर्थात शिव का प्रतीक, जिसका कोई अंत और आदि नहीं। शिव तत्व अनंत अनादि है। दो महाशक्तियों में संघर्ष हो रहा था। उस संघर्ष को शिवलिंग ने एक दूसरे के सहयोग में परिणत कर दिया। सृष्टि में उथल-पुथल होने की घटनाओं को घटित होने से रोकने की जो मंगलकारी घड़ियां, जो कल्याणकारी रात्रि थी, उसको महाशिवरात्रि कहते हैं। बाद में इस तेज पुंज से ओम की ध्वनि प्रकट हुई। सृष्टि की रचना के बाद कालांतर में पृथ्वी पर ज्योतिर्लिंगों का प्रादुर्भाव भी इस तेज पुंज के प्रभाव से हुआ। आज भी यदि कोई शिवलिंग बनाकर उसकी पूजा करता है, उसे शिव की पूजा ही माना जाता है। शिव जी कहते हैं कि मैं बड़े-बड़े तपों से, बड़े-बड़े यज्ञों से, बड़े-बड़े दानों से, बड़े-बड़े व्रतों से इतना संतुष्ट नहीं होता हूँ जितना शिवरात्रि के दिन उपवास करने से होता हूँ। पूज्य बापूजी कहते हैं, शिवरात्रि की रात का आप खूब फायदा उठाना। इस दिन ग्रह नक्षत्रों आदि का ऐसा मेल होता है कि हमारा मन नीचे के केंद्रों से ऊपर आए।
भीड़ भाड़ में मंदिर में नहीं गए तो ऐसे ही ओम नमः शिवाय जप करना। शिव जी का पत्रम पुष्पम से पूजन करके ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय शांति से जप करते गए। इस जप का बड़ा भारी महत्व है। मन से ही की हुई पूजा षोडशोपचार की पूजा से दस गुना ज्यादा हितकारी होती है। आपको कुछ न कुछ दिव्य अनुभव होंगे।